आखिर वो कीड़ा कौन था जिसने कर्ण की जांघ को काटा था? क्या उसे भविष्य में कर्ण की मृत्यु निश्चित करने के लिए ही भेजा गया था? इस घटना के अतिरिक्त अन्य कौन-कौन से श्राप थे जो कर्ण की मृत्यु के कारण बने थे? किसने दिए थे वे श्राप और किस अपराध का दंड मिला था कर्ण को? इन सभी प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहें। OM GANPATAYE चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। mahabharat के शांति पर्व अध्याय दो में नारद जी युधिष्ठिर को बताते हैं कि जब गुरु द्रोण ने कर्ण को ब्रह्मास्त्र का ज्ञान देने से मना कर दिया, तब द्रोणाचार्य की आज्ञा ले कर्ण सहसा महेंद्र पर्वत पर परशुराम जी के पास चला गया। परशुराम जी के पास जाकर उसने मस्तक झुकाकर उन्हें प्रणाम किया और कहा, मैं भृगवंशी ब्राह्मण हूँ। ऐसा कहकर उसने गुरु भाव से उनकी शरण ली। परशुराम जी ने गोत्र आदि सारी बातें पूछकर उसे शिष्य भाव से स्वीकार कर लिया। उस पर्वत पर भृगश्रेष्ठ परशुराम जी से विधि पूर्वक धनुर्वेद सीखकर कर्ण उसका अभ्यास करने लगा। उस समय अग्निहोत्र में लगे हुए किसी वेद पाठी ब्राह्मण की होम धेनु उधर आ निकली। उसने अनजाने में उस धेनु को हिंसक जीव समझकर अकस्मात मार डाला। अनजाने में ये अपराध बन गया है ऐसा समझकर कर्ण ने ब्राह्मण को सारा हाल बता दिया और उनसे कहा, भगवान, मैंने अनजाने में आपकी गाय मार डाली है, अतः आप मेरा ये अपराध क्षमा करके मुझ पर कृपा कीजिए। कर्ण ने इस बात को बार-बार दोहराया। ब्राह्मण उसकी बात सुनते ही कुपित हो उठा और कठोर वाणी द्वारा उसे डांटता हुआ सा बोला, दुराचारी, तू मार डालने योग्य है। दुर्मते, तू अपने इस पाप का फल प्राप्त कर ले। तू जिसके साथ सदा ईर्ष्या रखता है और जिसे परास्त करने के लिए निरंतर चेष्टा करता है, उसके साथ युद्ध करते हुए तेरे रथ के पहिए को धरती निगल जाएगी। नराधम, जब पृथ्वी में तेरा पहिया फंस जाएगा और तू अचेत सा हो रहा होगा, उस समय तेरा शत्रु पराक्रम करके तेरे मस्तक को काट गिराएगा। अब तू चला जा। इस प्रकार श्राप प्राप्त होने पर कर्ण ने उस श्रेष्ठ ब्राह्मण को बहुत सी गौएँ, धन और रत्न देकर उसे प्रसन्न करने की चेष्टा की। इस पर ब्राह्मण बोला, सारा संसार आ जाए तो भी कोई मेरी बात को झूठी नहीं कर सकता। तू यहाँ से जा या खड़ा रह, अथवा तुझे जो करना हो वो कर ले। ब्राह्मण के ऐसा कहने पर कर्ण को बड़ा भय हुआ। वह परशुराम जी के पास लौट आया। कर्ण के बाहुबल, प्रेम, इंद्रिय संयम तथा गुरु सेवा से भृग श्रेष्ठ परशुराम जी बहुत संतुष्ट हुए। तदंतर परशुराम जी ने कर्ण को प्रयोग और उपसंहार विधि सहित संपूर्ण ब्रह्मास्त्र की विधि पूर्वक शिक्षा दी। एक समय परशुराम जी कर्ण की गोद में सिर रखकर सो गए। इसी समय एक भयानक कीड़ा जिसका स्पर्श बड़ा भयंकर था, कर्ण के पास आया। उस रक्त पीने वाले कीड़े ने कर्ण की जांघ के पास पहुंचकर उसे छेद दिया, परंतु गुरुजी के जागने के भय से कर्ण ना तो उसे फेंक सका और ना ही मार सका। वह कीड़ा उसे बार बार डसता रहा, तो भी सूर्यपुत्र कर्ण ने कहीं गुरुजी जाग न जाएं, इस आशंका से उसकी उपेक्षा कर दी।
जब उसका रक्त परशुराम जी के शरीर में लग गया, तब वे तेजस्वी भार्गव जाग उठे और भयभीत होकर इस प्रकार बोले, अरे मैं तो अशुद्ध हो गया, तू ये क्या कर रहा है? मुझे इस विषय में ठीक ठीक बता। तब कर्ण ने उनसे कीड़े के काटने की बात बताई। परशुराम जी ने भी उस कीड़े को देखा, वह अलर्क नाम से प्रसिद्ध कीड़ा था। परशुराम जी की दृष्टि पड़ते ही उसी रक्त से भीगे हुए कीड़े ने प्राण त्याग दिए। तदंतर आकाश में एक विकराल राक्षस दिखाई दिया। उस राक्षस ने पूर्ण मनोरथ हो हाथ जोड़कर परशुराम जी से कहा, भृग श्रेष्ठ, आपका कल्याण हो। मैं जैसे आया था वैसे लौट जाऊंगा। मुनि प्रवर, आपने इस नर्क से मुझे छुटकारा दिला दिया। आपका भला हो, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। तब जमदग्नि नंदन परशुराम ने उनसे पूछा, तू कौन है और किस कारण से इस नर्क में पड़ा था, बतलाओ। उसने उत्तर दिया, तात, प्राचीन काल के सतयुग की बात है। मैं दंश नाम से प्रसिद्ध एक महान असुर था। एक दिन मैंने भृगु की पत्नी का बलपूर्वक अपहरण कर लिया। इससे महर्षि ने श्राप दे दिया और मैं कीड़ा होकर इस पृथ्वी पर गिर पड़ा। तब मैंने उनसे कहा, ब्राह्मण, इस श्राप का अंत भी तो होना चाहिए। ये सुनकर भृगु जी बोले, भृगुवंशी परशुराम से इस श्राप का अंत होगा। साधो, आपका समागम होने से मेरा इस पाप योनि से उद्धार हो गया। परशुराम जी से ऐसा कहकर वह महान असुर उन्हें प्रणाम करके चला गया। इसके बाद परशुराम जी ने कर्ण से क्रोधपूर्वक कहा, ओ मूर्ख, ऐसा भारी दुख ब्राह्मण कदापि नहीं सह सकता। तेरा धैर्य तो क्षत्रिय के समान है। तू स्वेच्छा से ही सत्य बता, कौन है? कर्ण परशुराम जी के श्राप के भय से डर गया। अतः उन्हें प्रसन्न करने की चेष्टा करते हुए कहा, भार्गव, आप ये जान लें कि मैं ब्राह्मण और क्षत्रिय से भिन्न सूत जाति में पैदा हुआ हूँ। भूमंडल के मनुष्य मुझे राधा पुत्र कर्ण कहते हैं। मैंने अस्त्र के लोभ से ऐसा किया है। ये सुनकर परशुराम जी इतने रोष में भर गए मानो वे उसे दग्ध कर डालेंगे। उधर कर्ण हाथ जोड़कर दीन भाव से कांपता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा। तब वे उससे बोले, मूढ़, तूने ब्रह्मास्त्र के लोभ से झूठ बोलकर यहाँ मेरे साथ मिथ्याचार किया है। इसीलिए जब तक तू संग्राम में अपने समान योद्धा के साथ नहीं भिड़ेगा और तेरी मृत्यु का समय निकट नहीं आ जाएगा, तभी तक तुझे इस ब्रह्मास्त्र का स्मरण बना रहेगा। अब तू यहाँ से चला जा, तुझ मिथ्यावादी के लिए यहाँ स्थान नहीं है। परंतु मेरे आशीर्वाद से कोई भी क्षत्रिय युद्ध में तेरी समानता नहीं करेगा। परशुराम जी के ऐसा कहने पर कर्ण उन्हें न्यायपूर्वक प्रणाम करके वहां से लौट आया। हालांकि उस कीड़े ने स्वयं को एक राक्षस बताया था, परंतु कर्ण का मानना कुछ और ही था।
कर्ण पर्व अध्याय बयालीस में जब अर्जुन और कर्ण का अंतिम युद्ध होने वाला था, उससे ठीक पहले कर्ण अपने सारथी बने राजा शल्य को बताते हैं कि पूर्व काल की बात है, मैं दिव्यास्त्रों को प्राप्त करने की इच्छा से ब्राह्मण का वेश बनाकर परशुराम जी के पास रहता था। शल्य वहां भी अर्जुन का ही हित चाहने वाले देवराज इंद्र ने मेरे कार्य में विघ्न उपस्थित कर दिया था। उस दिन गुरुदेव मेरी जांघ पर अपना मस्तक रखकर सो गए। उस समय इंद्र ने एक कीड़े के भयंकर शरीर में प्रवेश करके मेरी जांघ के पास आकर उसे काट लिया, काट कर उसमें भारी घाव कर दिया और इस कार्य के द्वारा इन्होंने मेरे मनोरथों में विघ्न डाल दिया। जांघ में घाव हो जाने के कारण मेरे शरीर से रक्त का महान प्रवाह बह चला। तत्पश्चात जब गुरुजी जागे तब उन्होंने ये सब कुछ देखा। शल्य, उन्होंने मुझे ऐसे धैर्य से युक्त देखकर पूछा, अरे तू ब्राह्मण तो है नहीं, फिर कौन है? सच सच बता दे। तब मैंने उनसे अपना यथार्थ परिचय देते हुए इस प्रकार कहा, भगवान मैं सूत हूँ। तदंतर मेरा वृतांत सुनकर महातपस्वी परशुराम जी के मन में मेरे प्रति अत्यंत रोष भर गया और उन्होंने मुझे श्राप देते हुए कहा, सूत, तूने छल करके ये ब्रह्मास्त्र प्राप्त किया है, इसीलिए काम पड़ने पर तेरा ये अस्त्र तुझे याद ना आएगा। तेरी मृत्यु के समय को छोड़कर अन्य अवसरों पर ही ये अस्त्र तेरे काम आ सकता है। तो कर्ण के अनुसार वो कीड़ा देवराज इंद्र थे। जय श्री कृष्ण। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।